Next question. Question says find the reading, uh, of the spring balance shown in the figure. The elevator is going up with an acceleration of, uh, g by 10. Uh, यहाँ पे हमारे assumption है the pulley and the string, uh, they are light and, uh, pulley is smooth. Alright. Again, uh, simple सवाल है, इसको ग्राउंड फ्रेम में सॉल्व करते हैं, कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। सो सिनेरियो ये है कि ये आपकी लिफ्ट है और यहाँ पे आपका एक स्प्रिंग बैलेंस लगा हुआ है और उसके ऊपर एक पुली बंधी है, उसके ऊपर आपके दो मास हैं। लेट से एक को हमने कहा एम वन और एक को कहा एम टू, और ये पूरी लिफ्ट आपकी जी बाय टेन एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रही है। सो ये आपका एक्सेलेरेशन ऑफ पुली है, जी बाय टेन, राइट। और हमें बताना है यहाँ पे आपकी रीडिंग क्या होएगी, राइट। ये अपना सिनेरियो है। नाउ इस, इसको हम सॉल्व करते हैं ग्राउंड के फ्रेम में। सो ग्राउंड के फ्रेम में ये बोले तो यहाँ पे एक अपना पर्सन खड़ा है, वो यहाँ पे आपका ये सारी चीज़ें होते हुए नोटिस कर रहा है। नाउ जो आपकी रीडिंग आएगी पहले उसकी बात कर लेते हैं कि फाइनली हमें निकालना क्या है। तो यहाँ पे जो रीडिंग आएगी let's call it T dash, और यहाँ पे मान लो आपकी टेंशन टी है, इस रस्सी में आपकी टेंशन टी है। सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं T dash will be equal to two T, right. ये वाला कंडीशन वो होएगा। तो हमें टी डैश की वैल्यू बतानी है और हमें जो यहाँ पे रीडिंग बतानी है। सो यहाँ पे जो आपका मास आएगा that will be equal to T dash divided by G. ये आपका किलोग्राम वेट, अ, जो आपकी रीडिंग होती है वो वाला, अ, जी से डिवाइड करके आपकी मास की वैल्यू, अ, ये आपको स्प्रिंग बैलेंस दे देता है। जी से डिवाइड करना है और आपको टी डैश, अ, ये किलोग्राम वेट में आपका, अ, रिजल्ट आ जाएगा। नाउ इसको जब हम ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले जो अपना कंस्ट्रेंट है वो कंस्ट्रेंट ये लगेगा। तो हम यहाँ मान लेते हैं कि मान लो ये वाला एक्सेलेरेशन ए वन है और ये वाला एक्सेलेरेशन ए टू है, दोनों की ही डायरेक्शन हम ऊपर मान रहे हैं। ऊपर, uh, let's, uh, take a sign convention, जहाँ पे ऊपर वाली डायरेक्शन को हम पॉजिटिव कह रहे हैं, तो ये दोनों आपके ए वन ए टू दोनों ही ऊपर की डायरेक्शन में ऐसा हम मान रहे हैं। फाइनल रिजल्ट अगर दोनों में से कोई एक नीचे जा रहा होगा तो फाइनल रिजल्ट अपने आप नेगेटिव आ जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। सो कंस्ट्रेंट से यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि ए वन, अच्छा पहली इक्वेशन ये हो गई अपनी, फाइनल वैल्यू के लिए चाहिए होगी, A one plus A two divided by two will be equal to A P, ये आपकी, कंस्ट्रेंट की इक्वेशन है। इसी को अगर हम सॉल्व करें so A one plus A two will be equal to two A P, ये आपकी इक्वेशन नंबर टू हो गई। अ, ये आपकी कंस्ट्रेंट से इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। अ, ये कंस्ट्रेंट की इक्वेशन में डिराइव करेंगे, चलो आधा मिनट लगेगा, लगा लेते हैं यहाँ पे। सो ये इक्वेशन कहाँ से आई उस पर बात कर लेते हैं। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पे अब ग्राउंड फ्रेम से जब हम देखें, अ, उसकी वजह अगर मान लो यहाँ पे हमने एक बंदे को ऐसे बैठाया और वो बंदा बैठ के यहाँ पे इन दोनों को, अ, ऑब्जर्व कर रहा है, तो इस, अ, पुली वाले उसके लिए ना इस फ्रेम में अगर आप इस, अ, बंदे के रेस्पेक्ट में बातें कर रहे हैं तो उसमें इस ए पुली की कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज इसके लिए ये, अ, पूरा सिस्टम रेस्ट पे है। तो उस केस में हम ये कह सकते हैं, अब मैं इसको ये फॉर्मूला कहाँ से है उसे फटाफट डिराइव कर रहा हूँ। हम कह सकते हैं A one, A one Acceleration of A one with respect to pulley will be equal to minus times A two with respect to pulley. Now relative use करके हम लिख सकते हैं A two minus A P will be equal to minus times A two minus A P. इसको एक्सपेंड करेंगे तो ये बन जाएगा आपका, यहाँ ए वन आएगा, A one minus A P is equal to minus A two plus A P. A P को उधर ले जाएं, इसे इधर ले आएँ तो ये बन गया आपका A one plus A two divided by two will be equal to A P, जो आपकी आ, ये कंस्ट्रेंट की इक्वेशन है। तो this is how we can derive, ठीक है। थ्योरी वाले उसमें सेक्शन में हमने इसके ऊपर और डिटेल में चर्चा कर रखी है, ठीक है। सो इसको अभी यहाँ पे इरेज कर देते हैं। नाउ अब इस केस में अगर हम इन दोनों का एफ बी डी बनाएं और उसकी इक्वेशन लिखें, सो ग्राउंड फ्रेम में जो इसकी इक्वेशन लिखी जाएगी, पहले एफ बी डी बना लेते हैं, एम वन उसका एफ बी डी ये बना, तो ऊपर उसके लगी टेंशन, नीचे लगा एम जी, और ये ब्लॉक आपका ए वन एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रहा है। तो इसकी जो इक्वेशन लिखी जाएगी उसे आप लिख सकते हैं T minus M one G will be equal to M one A one, which implies A one की वैल्यू हो गई, एम वन से डिवाइड कर देते हैं, T by M one minus G, ये आपकी लेट से इक्वेशन नंबर थ्री आ गई। सिमिलरली ये आपका एम वन का एफ बी डी बना था। सिमिलरली अगर आप एम टू का एफ बी डी बनाएंगे, मे बी यहाँ बना लेते हैं, लेट्स सो एम टू का जब आप एफ बी डी बनाएंगे, सो एम टू के एफ बी डी में ऊपर uh, आपके फोर्स लग रहा है टेंशन, नीचे है आपका एम टू जी और ये आपका ए टू एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रहा है। तो इस केस में जो आपकी इक्वेशन लिखी जाएगी वो लिखेंगे T minus M two G will be equal to M two A two, M two से डिवाइड कर दें तो ये आ जाएगा T divided by M two minus G will be equal to A two, ये आपकी लेट से इक्वेशन नंबर हो गई फोर। राइट नाउ यहाँ पे ए टू की वैल्यू और ए वन की जो वैल्यू आई है इसको अगर हम इक्वेशन नंबर टू में इंसर्ट कर दें, सो अब हम कर रहे हैं using three and four in equation number two, इस इक्वेशन में इसकी वैल्यू डाल दें, सो ये अपनी वैल्यू बन जाएगी। ए वन की जगह हमने यहाँ लिखा T one divided by M one minus G, उसके बाद ए टू लिखा ये plus T divided by M two minus G will be equal to A P, और ए पी की जो वैल्यू है ये आ, दी हुई है अपने को G by ten, so two multiplied by G by ten, right. Now T one by M one, M one जो है अपने को ये दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव यानी कि थ्री बाय टू के जी, और ये दिया हुआ है थ्री के जी, ठीक है। अब इसकी वैल्यू हम थोड़ी देर बाद में डालेंगे, this is how I like to do it, के पहले जनरल एक्सप्रेशन निकालते हैं, बाद में वैल्यू डाल लेंगे। सो ये अपना बना, uh, ये टी है, सो टी अगर हमने इसमें से कॉमन ले लिया, ये बना one by M one plus one by M two will be equal to, ये बनेगा G by five plus G plus G जाके टू जी हो जाएगा, विच एम्प्लाइज टी मल्टीप्लाइड बाय ये हो गया आपका M one plus M two divided by M one multiplied by M two is equal to ये बना टेन Plus eleven by five G, ये आपकी ये वैल्यूज़ आ गई, ठीक है। अब इसमें वैल्यू डाल देते हैं यार, तो टेंशन की वैल्यू आ जाएगी। So T multiplied by M one M two है आपका three by two multiplied by three divided by three by two, नहीं ऊपर प्लस है, plus three multiplied by three will be equal to eleven by five G, alright. So three by ये एक्चुअली ये बन जाएगा three by two plus three will be equal to, ये बन गया आपका छः nine by two multiplied by nine by two cancel हो गया, विच इंप्लाइज टी की जो वैल्यू आ गई that will be eleven by five G आपकी वैल्यू हो गई, राइट। तो ये तो आपकी टेंशन आ गई। नाउ इसी केस में अगर हमें टी डैश की वैल्यू निकालनी है, आ, मास अगर निकालना है, तो यहाँ पे हम ये यूज़ कर सकते हैं, आ, जो आपका मास आएगा that will be equal to T dash divided by G. T dash मतलब two T divided by G, two T का मतलब हो गया two multiplied by eleven by five G और डिवाइडेड बाय जी, तो G will get cancel. So M आ गया आपका ट्वेंटी टू बाय फाइव और फोर पॉइंट फोर किलोग्राम। नोटिस करना यहाँ पे जी की वैल्यू से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, नाइन पॉइंट एट या टेन लेते वट एवर हो गया, वैल्यू क्या कैंसिल हो गई आपकी। So this will be our final answer for this particular problem. Now just to check and verify, अगर हम ए वन ए टू की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहें just for the fun part of it, so यहाँ पे अगर हम ए वन की और यहाँ पे ए टू की, कहाँ गया ये ए टू की वैल्यू चेक करना चाहें कि दोनों ब्लॉक एक्चुअली जा कहाँ रहे हैं, जस्ट uh, अपना सवाल पूरा हो गया, but like a good physics student if you want to do it. So यहाँ पे जो ए वन की वैल्यू आ जाएगी, so A one will be equal to T, T का मतलब हो गया eleven by five, eleven by five G divided by M one, M one is three by two divide कर रहे हैं यानी कि two by three minus G. So ये बना twenty two by fifteen, twenty two by fifteen minus one multiplied by G. So ये बना आपका एक्चुअली एट, ए वन जो आ गया ये आपका बना सेवन बाय फिफ्टीन जी आपकी ए वन की वैल्यू आ गई। और नोटिस करना है वैल्यू प्लस आ रही है, इसका मतलब ये है कि ए वन आपका ऊपर जा रहा है एक्चुअली। ए टू अगर हम कैलकुलेट करें यहाँ पे, सो अपनी ए टू की जो वैल्यू हो जाएगी ए टू ये वाला, so this will be equal to T by M two, T का मतलब हो गया eleven by five G multiplied by one by three minus G, right. So ये वैल्यू हो जाएगी आपकी eleven by fifteen G minus G. So A two की जो वैल्यू है वो आ गई आपकी minus four by fifteen G. तो इसका मतलब ये ए टू हमने माना ऊपर की तरफ जा रहा है, but actually A two minus sign आया है तो इसका मतलब वो नीचे जा रहा है। ये आपका ग्राउंड फ्रेम में आपका ये एक्सेलेरेशन है। जस्ट इन केस अगर कोई एक्सेलेरेशन पूछने लगे तो ये वैल्यू भी निकालनी अपने को आती है, हमने इसको चेक एंड वेरीफाई करके देख लिया। ना अगर इन दोनों को ऐड करें और चेक करें कि ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, ऑफकोर्स हो रही है, पर just to check and verify हम कह रहे हैं A one plus A two should be equal to G by five आना चाहिए, राइट। जी बाय टेन था into two, so A one ये हो गया आपका seven by fifteen G ये आया minus four by fifteen G, इसकी जो वैल्यू बचेगी ये हो गया थ्री बाय फिफ्टीन यानी कि जी यानी कि आपका जी बाय फाइव, ठीक है। सो जो देखा, जो अज्यूम किया, जो सब कुछ था वो सब फिट हो रहा है अपनी इक्वेशन में। सो इसका फाइनल आंसर 4.4 किलोग्राम, ये अपना आंसर हो जाएगा।